जब आप confused होते हो कि हमें करियर के साथ क्या करना है तो इसमें सबसे पहली step यह होती है कि आप कम से कम दो या तीन करियर सिलेक कीजी मैं example देता हूँ हो सकता है कि आप government के लिए आपके मन को बना साकते है कि चलो मैं government के preparation करता हूँ दूसरा option हो सकता है कि मैं किसी specific field for example valuation के field में जाना चाता हूँ या फिर तीसरा option हो सकता है कि मैं खुद का office यहाँ पर शुरू करना चाता हूँ तो इसमें करना क्या है आपको directly decision नहीं लेना है मैं कहूँगा कि कम से कम तीन साल आपको समय देना चाहिए उस government job के लिए preparation के लिए अगर तीन सान में अगर आपको success नहीं मिल रहा है या पर आप वहापर satisfied नहीं हो आपको लग रहा है कि अब नहीं होंगा मुझसे यह competition मैं नहीं बरदाश्क कर पाऊँगा तो आपको सच में आपका जो plan है वो switch करना चाहिए फिर बाद आती है मान लीजे कि हो सकता है कि आपको लगे कि चलो मैं किसी x y z field for example हम यहापर valuation की field कहते है valuation की field में जाना चाहूँगा किसी और company के लिए काम करना चाहूँगा और वहापर job मिलेगा तो उससे मुझे income होगी तो मैं यह कहूँगा कि वहापर भी आपको कम से कम एक साल देना है ठीक है एक साल के बाद आप यह decision बना सकते हैं कि क्या सच में valuation मेरा जो favorite है या नहीं या पिर यह सिर्फ मुझे किताबों में ही अच्छा लगता था प्रैक्टिकल फिल्ड में यह चीजे मुझे अच्छी नहीं लग रही है तीसरा जो option है खुद का job करना या फिर खुद का business start करना यह मैं आपको clear कर दूँ कि देखे यह option आपका तब होना चाहिए अगर यह आपका पहला option है ठीक है अपना खुद का office शुरू करना है या फिर खुद का business शुरू करना है तो basically मेरी जितने भी decisions थे मेरी जो भी कदम थे वह इस aim की तरफ या फिर इस goal की तरफ बढ़ रहे थे लेकिन अगर आपका यह option है तो यहाँ पर एक problem होगा जो यह होगा कि आपके मन में हमेशा यह रहेंगा कि अगर मैं government job में अच्छा करता तो शायद यह खुद का job करने की मुझे जरूद नहीं होती या फिर किसी अच्छी company में होता तो मुझे यहाँ पर यह जॉब करने की जरूद नहीं होती उसका reason बता दूँ अगर आप यह कह रहा है कि यह बोलने के लिए बहुत अच्छा लगता है कि खुद का business है खुद का office है लेकिन मैं मेरी experience के साथ बता दूँ कि यहाँ पर आपको जिसे मैं success भी नहीं कहूंगा जिसे एक survival जिसे कहते कि जिसे बस आपके office का rent निकल सके या फिर आपका जो भी महिने का खर्चा है वो निकल सके इसके लिए जितना पैसा लगेंगा वो कमाने के लिए भी आपको patience चाहिए इसका मतलब यह होगा एक दू साल आपको खाली बै आपका knowledge तो हर फिल्ड में है आप government की preparation करो किसी और की company में काम करो या फिर खुद का office शुरू करो आपके पास theoretical और थोड़ा बहुत practical knowledge होना बहुत जरूरी है उसके सिवा तो आगे नहीं बढ़ सकते सो basically मेरा कहने का मतलब यह है कि आपको try करना है government job के लिए minimum 3 साल private job के लिए एक साल और उसके बाद अगर आपको लगता है कि सच में मैं कुछ कर सकता हूँ तो उसके बाद आप private के तरफ आए लेकिन मैं private innocence खुद का job लेकिन उसके लिए मैं एक बात बता दूँ अगर आप शुरू करना चाहते है इस situation में कि जहाँ पर यह आपकी पहली priority नहीं थी खुद का job शुरू करना तो मैं कहूंगा कि यह आपको इस past साल के अंदर ही नहीं करना है यह आपको आपकी जो financial condition है वो strong होंगी इसका मतलब आपको private job करना होगा उसके बाद आपकी पहचान बनेग तो शायद आपने उतने patience नहीं रहेंगे जितने जैसे मैं रहा या फिर कोई और बंदा रहा जो start से ही यह कांग करना चाहता तो यह बात आपको ध्यान रिखनी है